मैं कौन हूँ? अध्यात्मकार थे, खुद के बारे में सब को जान लेने की चाहा, ऐसा क्या है, जो हमें खुद को जानने के लिए प्रेडिट कर सकता है? जैसी राम दोस्तों, मेरा नाम है ने के तो लेगवा फिर से आप सब का मेरे यूटूब चेनल पर सौगा थे आज का हमारा टोपिक है, मैं कौन हूँ? चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं ये पहली और सबसे जरूरी चीजे जो आपको अपनी जिन्दगी में करनी चाहिए, सबसे पहले ये जानना चाहिए कि मैं कौन हूँ? मेरे अस्तित्व की फ्रकती क्या है? और धारन के लिए काउंटर समार रही महीला बोली, सर यहां एक लाइन है, किर्पिया लाइन में खड़े हो जाएं वो बोला, नहीं, नहीं, मैं जल्दी में हूँ, मुझे जाना है, वो बोली, नहीं, किरप्या लाइन में खड़े हो जाए, फिर वो बोला, क्या तुम जानती हो, मैं कौन हूँ, महीला ने एक दम से माइक उठा लिया, और बोली, यहाँ एक आदमी है, जो यह नहीं जानता है कि वो कौन है क्या कोई उसकी मदद कर सकता है नहीं उसकी कोई भी मदद नहीं कर सकता क्यूंकि हर कोई उसी इस्तिती में है हर कोई खुद का असल स्वरूप जाने बिना यहां जी रहा है इसके बारे में बुनियादी बाते जाने बिना ही हम अपना जीवन जीने की कोशिस कर हैं सारी औस्वेवस्ता इसी वजे से olm mirk को ओन यह प्रसद हुआ आपकी जीवन सबसे गुर्फ परस्द है अगर आप यह नहीं जानते कि आप कोण है तो क्या आप कोई भी अधनी चीज निश्चित तोर पर जानते हैं अगर आप इतद भी नहीं जानते कि कि आप कौन है तो क्या आप किसी अन्य को या किसी अन्य चीज को जानने में सक्षम हो पाएंगे। अगर आप नहीं जानते कि आप कौन है तो सब कुछ एक बड़े मजाक की तरह हो जाता है। तब एक मात्र संटावनर यह होती है कि हर कोई आपके साथ है। मैं कौन हूँ यह परसन आपके मन और सरीर में चीक रहा है। अगर आप अपने अस्तित्व की प्रकती नहीं जानते तो आप सयोग से अपना जीवन जीएंगे। सब कुछ सयोग वस और धारना और राय के अधार पर होगा इसमें सत्य नहीं होगा। जब आप मन की सवी बकवा साप नहीं करते तो मैं कौन हूँ बस एक परसन है। अगर आप सवी बकवा साप कर दें तो आप देखेंगे कि मैं कौन हूँ ही सब कुछ है और कुछ भी नहीं है। यह सबसे बड़ी चीज है। ये पसन मैं कौन हूँ कोई परियोग या जिग्यासा मातर नहीं है ये ऐसी चीज है जो आपको चीरने लगती है जब तक ये आपको चीर के दो तुकड़े ना कर दे तब तक आप ये नहीं जान पाएंगे कि अंदर कौन है मैं कौन हूँ जो स्वयम से इस पसनों को नहीं पूछता है उसके लिए ग्यान के द्वारबंधी रह जाते हैं उस द्वार को कोलने की कुणजी यही है स्वयम से पूछो की मैं कौन हूँ और जो परबलता से और समगरता से पूछता है वे स्वयम से ही उत्तर भी पा जाता है करलाईल बूरा हो गया था उसका सरी असी बसंद देख चुका था और जो दे कभी अती सुन्दर और स्वस्त थी वे अब जरजर और धीली हो गई थी जीवन संद्या के लक्षन प्रकट होने लगे थे एसे बढ़ापे की एक सुबे की घटना है करलाईल इसनान गिरे में था इसनान के बार वे जैसे ही सरी को पोचने लगा उसने अचानक देखा कि वे दे तो कब की जा चुकी है जिसे की वे अपनी इमान बेटा था सरी तो बिलकुल ही बदल गिया था वे काया अब कहा है जिसे उसने प्रेम किया था जिस पर उसने नहीं है लेकिन वे तो वही है वे तो नहीं बदला है और तब उसने सोयम से ही पूछा था आहा तब फिर मैं कौन हूं यही परसन परतेक को अपने से पूछना होता है यही असली परसन है परसनों का परसन यही है जो इसे नहीं पूछते वे कुछ भी नहीं पूछते हैं और जो पूछते ही नहीं है वे उत्तर कैसे पा सकेंगे। पूछो अपने अंतरतम की गहराईयों में इस प्रस्न को गुजने दो मैं कौन हूँ। जब प्रानों की पूरी सक्ती से कोई पूछता है, तो अवस ही उत्तर उपलब्त होता है, और वे उत्तर जीवन की सारी दिशा और अर्थ को परिवर्तित कर देता है उसके पूरु मनूस अंधा है, उसके बाद ही वे आखों को पाता है तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो आंगे और और भी दिल्चप्स वीडियो पाने के लिए प्लीज मेरे चेनल को सब्सकाइब करें और कमेंट करना ना भूलें अब आग्या दें जैसरी राम